नमस्कार, मैं Rajeev Sawhni, Sawhni Astro Cosmic से आज बात करेंगे। दो टाइप की astrology होती है, एक राहु वाली astrology होती है, एक शनि वाली होती है। शनि क्लासिकल astrology देते हैं, राहु शॉर्टकट वाली डिक्टम टाइप की astrology देते हैं। अब मैंने आपसे कहा कि किसी का वृष राशि में सप्तम भाव में बुध बैठा है, अकेला बैठा है, तो विवाह बड़ी मुश्किल से होगा, विवाह के बाद भी समस्याएं आती रहेंगी, ये सब होगा। हो गया, ये आपने नोट कर लिया, बस आपने यहीं तक समझा। इस चीज को मैं कभी फेवर नहीं करता। मैं अपनी क्लास में भी क्लासिकल astrology पढ़ाता हूँ, और सबसे बढ़िया बात यह है, जब मैं अपनी क्लास में पढ़ाता हूँ तो अपने 24 साल का एक्सपीरियंस जो मेरा कंसल्टेंसी का है उसको भी एड ऑन करता हूँ। वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल अदा करता है क्लास के अंदर। आज मैं अपनी क्लास में शेयर करने भी जाऊंगा, क्योंकि मैं उनको डी टेन पढ़ा रहा था, तो मेरे पास आज एक कंसल्टेंसी के लिए kundali आई, तो उनका डी टेन में आ, सूर्य बैठा हुआ था त्रिकोण भाव में। तो मैंने कहा सरकारी तंत्र से आपको परेशानी है, और वो तिथि बता दी, उससे पहले कोई निवारण होगा नहीं, खाम खाम उपाय करने का फायदा नहीं है। उसके बहुत सारे कारण थे, साढ़े साती में थे, साढ़े साती जहां थी वहां पर जो है सूर्य भी गोचर कर रहे थे शनि के साथ, तो वो गड़बड़ हो चुकी थी। खैर एनी how, वो अलग मैटर है। अब मैं फिर से वापिस अपने पॉइंट पर आता हूं। मैंने ये कहा कि सप्तम भाव में बुध बैठा है, तो आपने समझ लिया हाँ ठीक है, मैरिज में दिक्कत है, मैरिज के बाद भी दिक्कत है, you noted down the point, that's all. ये राहु यानी शॉर्टकट या डिक्टम वाली astrology. क्लासिकल astrology कैसे होती है? चूंकि बुध जो है अष्टम भाव का स्वामी है, यहां ये गड़बड़ हो गई, अष्टम भाव का स्वामी सप्तम में बैठ गया, यानी अपने से बारहवें भाव में, पहला नेगेटिव पॉइंट। दूसरा राशि बुध की आई एकादश भाव में, एकादश भाव इच्छाओं का है और वो छठे से छठा भी है, ये नहीं भूलना है हमें, भवात भावम सिद्धांत लगेगा इसमें। तो आदमी अपनी इच्छाओं को बढ़ा लेगा, ज्यादा करेगा, क्यों? वो इलेवेंथ हाउस से नाइन्थ हाउस में बैठा है, तो इसलिए उसको मैरिज से दिक्कत आई। ना कि कभी इस प्रकार की आप astrology पढ़ने का प्रयास करें कि सप्तम भाव में बुध बैठा है वृष राशि में तो विवाह में दिक्कत, ये तरीका नहीं होता। क्लासिकल astrology सैटर्न के वे से यानी इजी वे से पढ़ने का प्रयास करें। ऐसे ही सभी ग्रह को पढ़ ले, जब एक चीज आपको क्लियर होगी, किसी भी ग्रह को किसी भी भाव के अनुसार पढ़े, ना कि डिक्टम के ऊपर चले। डिक्टम तो बहुत कम होते हैं, सारे नहीं होते। अब आप चेक करिए कि आपके सेवंथ हाउस में बुध बैठा है। Have a good day, thanks a lot.